दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सिंगल गर्ल्स चाइल्ड स्कालरशिप के बारे में। यह स्कॉलरशिप 10वीं पास कैंडिडेट के लिए है। खास बात यह है कि इसके लिए आवेदन प्रक्रिया ऑनलाइन रखा गया और ऑनलाइन आवेदन भी स्टार्ट हो चुका है। इसके तहत सालाना आपको 6000 रुपये दिए जाते हैं और ये स्कॉलरशिप किन कैंडिडेट को मिलेगा जिसकी पूरी जानकारी आपको बताएंगे, क्योंकि इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो चुकी है सिंगल गर्ल्स स्कालरशिप के लिए। उसके अलावा इसमें पूरी क्राइटेरिया बताई है और साथ ही कितना पैसा आपको मिलेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है इसका, ये सारी जानकारी आपको बताई गई है। आप वीडियो को अंत तक बने रहे हैं। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले हर एक वीडियो की जो भी नोटिफिकेशन होगी आपको मिल पाएगी। ये नोटिफिकेशन अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लीजिए, ताकि Telegram Group में इस नोटिफिकेशन को हमने डाल दिया, वहां से भी आप रीड आउट कर सकते हैं। साथ ही आज के आर्टिकल जो देखेंगे आप पटना एडिशन में, हिंदुस्तान में भी इसकी जानकारी दी गई है कि 60% अंकों लाने वाले जो भी बेटियां हैं उनको ये छात्रवृत्ति जो है दिया जाएगा। आइए समझाते हैं इसके बारे में और साथ ही कैसे आप अप्लाई करेंगे उसके सारे लिंक भी आपको उपलब्ध कराई जाएगी, तो आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए ताकि पूरी प्रोसेस समझ में आ पाए। देखिए, सिंगल गर्ल्स चाइल्ड एकल बालिका संतान छात्रवृत्ति के अधिक से अधिक बेटियों को ये बेनिफिट देना है, जिसके तहत वैसे बेटियां जिन्होंने 10वीं कक्षा पास आउट किए हैं 60% अंकों के साथ और सिंगल गर्ल चाइल्ड जो छात्रवृत्ति है ये उनके लिए ही है। यहाँ पे देखेंगे केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी cbse से 2022 में 10वीं में जो एग्ज़ाम है, जैसे 10th का जो भी एग्ज़ाम है उसमें 60% जो भी अंक लाई है वैसे बेटियों को यहाँ पे मौका दिया जा रहा है। इससे पहले इसकी जो आवेदन प्रोसेस था जिसमें 70% अंक जो लाते थे उसको यहाँ पे मौका दिया जा रहा था, लेकिन अब इसको हटाकर अब 60% अंक वाले जो भी गर्ल्स है उसको यहाँ पे मौका मिल रहा है। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया 14 अक्टूबर से स्टार्ट हुआ है और यहाँ पे 14 नवंबर तक इसके लिए आवेदन जो है लिया जाएगा। आवेदन आप ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों माध्यम से कर सकते हैं, ऑनलाइन भी कर सकते हैं। ऑनलाइन करेंगे तो आपको खुद से ही अप्लाई करना होगा। अगर आप चाहते हैं अपने स्कूल के माध्यम से अप्लाई करना तो आप स्कूल के माध्यम से भी कर सकते हैं। आइए इसकी जो नोटिफिकेशन रिलीज की गई उस पर हम चलते हैं और उसके जरिए भी सारी जानकारी आपको समझाते हैं कि ये जो सिंगल गर्ल्स स्कालरशिप है ये क्या है और कैसे इसमें आपको लाभ मिलता है। देखिए, ये जो सिंगल गर्ल्स स्कालरशिप है यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ कि cbse merit scholarship scheme के तहत सिंगल गर्ल्स स्कालरशिप चलाया जाता है। इसमें वैसे लड़की जैसे किन्हीं के पास सिर्फ और सिर्फ एक बहन ही है, उनके पास भाई नहीं है और उनके अलावा कोई बहन नहीं है, तो उनको ही ये स्कॉलरशिप का लाभ मिलेगा। साथ ही आपको बता दें इस स्कॉलरशिप के लाभ लेने के लिए आपको cbse से 10वीं कक्षा पास करना होगा और आपका जो नंबर है 60% से अधिक होना चाहिए, उससे कम होगा तो फिर आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। उसके अलावा आपकी जो स्टडी है वो कक्षा 11th या 12th में जारी रहना चाहिए। ये नहीं कि आप 10th pass out कर चुके हैं और आपने इसकी पढ़ाई छोड़ दी है तो फिर इसके लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में वही जानकारी बताई गई जो हमने अभी आपको बताया। इसमें कुछ चीज़ों को ऐड किया गया है, जैसे अगर मान लीजिए आपने 11th 12th में जो भी स्कूल में पढ़ाई के लिए आपने एडमिशन लिया है उसका जो फी है यहाँ पे बताया जा रहा है कि 1500 से अधिक जो है मंथली नहीं होना चाहिए। इससे अगर अधिक होगा तो फिर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं माने जाएंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे आप देखेंगे NRI वाले भी जो कैंडिडेट है उनके लिए भी बताया गया कि आपका जो मैक्सिमम होगा फी उसकी जानकारी बताया गया कि RS 6000 per month से अधिक आपका नहीं होना चाहिए। नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे उसकी भी पूरी जानकारी आपको दी गई है, आप देख लेंगे। और ये जो पैसा है कैसे मिलेगा, क्या सिलेक्शन प्रोसेस होता है वो समझिए। जैसे सिलेक्शन प्रोसेस में आपसे कोई एग्जाम नहीं लिया जाएगा, वही आपका जो मेरिट बनेगा जो आपके 10th के मार्क्स के बेस पे यहाँ बताया जा रहा है कि 60% होगा तो इसमें आपको सिलेक्शन किया जाएगा। और हमने आपको बताया कि जो आपने 11th 12th के लिए जो भी स्कूल चुना है उसका फ़ी जो है 1500 से अधिक नहीं होना चाहिए, इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिएगा। पैसा कैसे मिलेगा तो उसकी भी जानकारी दी गई कि पैसा आपको जो इसका मिलेगा ये आपको NEFT के माध्यम से आपको दिया जाएगा, यानी जब आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो उसी अकाउंट में आपको भेजा जाएगा। अब इसके लिए अप्लाई कैसे करेंगे तो इसके लिए आपको आना होगा cbse.gov.in के आधिकारिक Website पे। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे मुख्य Website का लिंक मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको स्कॉलरशिप का मिलता है, जहाँ पे स्कॉलरशिप वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे आपको गाइडलाइन मिलेगा स्कॉलरशिप के लिए और जो फॉर्म 2022 में चल रहे होते हैं जितने सारे, सबका लिंक आपको यहाँ मिलता है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लिंक मिल जाता है single girls scholarship 2022 fresh application, यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलता है। अगर मान लीजिए इससे पहले अगर आपने इसके लिए अप्लाई किया था 11th में और आप 12th में चले गए हैं तो इसके लिए रिन्यूअल भी कर सकते हैं, जिसका भी लिंक जारी हो चुका है। जैसे ऑनलाइन अप्लाई वाले पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखेंगे इसका जो लास्ट डेट है बताया जा रहा है कि 14 नवंबर 2022 है, जो कि हमने आपको पेपर के माध्यम से भी इसकी जानकारी दिया है कि इसका जो डेट है 14 नवंबर ही रखा गया है। अब अप्लाई करने के लिए आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पे फ्रेश एप्लीकेशन, जिस पे क्लिक करेंगे आप अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ को डालकर प्रोसीड करेंगे तो आपकी सारी जानकारी आ जाएगी। तो इस प्रकार यहाँ से अप्लाई करेंगे, क्योंकि cbse का है तो कोई कैंडिडेट हमारे पास है नहीं तो इसका हम फॉर्म फिलअप करके आपको दिखा देते हैं। अगर कोई कैंडिडेट है तो आप कमेंट कर सकते हैं या इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, ताकि मैं आपका फॉर्म फिलअप करके और वीडियो के माध्यम से प्रॉपर जानकारी आपको दे दूंगा। तो ये स्कॉलरशिप था जिसकी पूरी जानकारी हमने बताया, सिंगल गर्ल्स स्कॉलरशिप जो cbse वाले कैंडिडेट के लिए चलाया जाता है, तो कैसे आप इसके लिए अप्लाई करेंगे, सारी प्रोसेस हमने बताया। फिर भी कोई डाउट है इस स्कॉलरशिप को लेकर कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।